साइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और इसके बाद बैल आइकन गो प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिलें एक्स्क्लूसिव खबरें नवाब मलिक को एक बार फिर से जेल भेजा गया है 14 धिन के लिए उनकी न्याईग हिरासत बढ़ा दी गई है उरने एक बार फिर से और थरोड जेल के अंदर ही रहना होगा हलंकि इस बार नवाब मलिक को कुछ राहत जरूर मिली है या कहें कि जेल के अंदर कुछ सुविधा मिल रही है और इसलिए थोड़ी सी राहत कही जा सकती है लेकि निधर जब सुमवार को नवाब मलिक को राहत मिली उनकी सुनवाई के बाद उने कोट से जेल वापस लाया गया तो देर शाम जबरदस तमाशा वहां जेल के अंदर हो गया नवाब मलिक नाराज हो गए खड़ी होगी जिसके बाद मलिक से सिर्फ एक महलत मांगी गई और फिर बड़ा फैसला ले लिया गया तो क्या हुआ देर शाम मलिक के जेल पहुंचने पर फिर अगले दिन यानि कि मंगलवार की सुबह क्या हुआ सब कुछ आपको बताते हैं आप इस वीडियो को शेयर कर तो नवा मलिक को लेकर सोमवार को सुनवाई हुई थी लेकिन ये सुनवाई ज़्यादा देर नहीं चली कोट ने तुरंती पहले फैसला दिया कि मलिक की जेल 14 दिन के लिए बढ़ाई जाती है और फिर इसके बार मलिक को घर का खाना बैड गदा और कुरसी रखने की पहले सुनवाई तय होगी यानि कि अब 4 अप्रेल को मलिक की कोट में पेशी होगी आगे का फैसला भी उसी दिन होगा अब कोट से सुनवाई के बाद नवा मलिक को फिर से और्थरोड जेल लाने के बाद नवा मलिक का रूटीन मेडिकल चेक अप किया गया हलांकि ये सिर् अब चेक अप के बाद नवा मलिक के वापस आने की रेजिस्टर में एंटरी की गई और नवा मलिक को वापस से उनके बार बार बाहर की तरफ देख रहे थे नवा मलिक का इंतजार लंबा होता जा रहा था क्योंकि उनकी बहरक के आसपाच कोई भी हलचल हो नहीं रही थी लेकिन मलिक लगातार एक टक बाहर ही देखे वे थे अब जेल सूतरों के मताबिक नवा मलिक ने देर शाम उनकी बैरक के बाहर मौजूद बंदी रक्षक से पूछी लिया कि कोट की तरफ से उनको रहत दी गई है उनको कुछ सामान रखने की परमिशन दी गई है तो उसका क्या हुआ वो कब मिलेगा तो जेल सूतरों के मताब बंदी रक्षक ने इस बारे में जानकारी नहीं होने और बड़े अधिकारियों से पूछने की बात कई अब जेल सूतरों के मताबिक जेल के बड़े दिकारी कुछ दिर बाद नवा मलिक के पास यानि कि उनकी बैरक के पास पहुँचे और नवा मलिक ने उनसे भी पूछ कि कोट ने उन्हें बैड कुरसी के साथ ही घर के खाने की परमिशन भी दिये तो उसका क्या हुआ उस आदेश का क्या हुआ तो जेल सूतरों के मताबिक अधिकारी ने बताया कि कोट का ओर्डर उनके पास देरी से पहुँचा इसलिए वो बंदो पस नहीं हो पाया है जी हा मलिक ने खुद ही पूछ ली और तब सूतरों के मताबिक जेल के अधिकारी ने कोट के ओर्डर में देरी से मिलने की बात कई और बात को टालने की कोशिश की बस फिर क्या था मलिक पूरी तरह से नाराज हो गए भड़क गए मलिक ने जेल के अधिकारी को हर हाल में सामान और सारा का सारा व्यवस्ता आज ही लाने आज ही करने की बात कई और ये भी कहा कि ये घलत हो रहा ऐसा नहीं होना चाहिए अब इसके बाद तो जेल प्रशासन के भी हाथ पैर फूल गे क्योंकि मलिक अभी भी महराश्च सरकार के मंत्री हैं और ताकतवर मंत्री हैं लेकिन कोट के आदेश के बाद भी उन्हें वो सुविधा वो सहूलियत मिलने रही थी काफी देर तक तमाशा हंगामा जेल के अंदर होता रहा अब कंडिशन ये हुई कि जेल के अधिकारी वापस से दोबारा नवा मलिक के पास पहुचे और अपनी बात रखी जेल सूत्रों के मताबिक अधिकारी ने नवा मलिक से एक रात और इंतजार करने की रिक्वेस्ट की और कहा कि सुबह सुबह ही उनकी सारी विवस्ताइं सारी जरूरतें पूरी कर दी जाएंगी और उनको मिली परमिशन के आदेश को पूरा कर ले जाएगा हलनकी मलिक तो बेहत परिशान थे, मुश्किल में थे लेकिन फिर भी कर कया सकते थे और एक रात इंतजार के लिए मान गए हलनकी कोट के ओर्डर के बाद सुमवार की रात उनके घर से ही उनके लिए खाना पहुचा और जेल सूत्रों के मताबिक कई दिनों बाद नवाम मलिक ने ढंग से ठीक से खाना खाया क्योंकि जेल का खाना, जेल की जिन्दगी उन्हें रास नहीं आ रही थी और कोट में भी उन्होंने कहा था कि जेल के खाने में नमक ज्यादा है, तेल ज्यादा है रात खत्म होने का वेट करते रहे, और मंगलवार की सुबह सुबह ही जेल प्रिशासन ने भी कोट के आदेश का पालन करवाया और नवाम मलिक के लिए एक फोल्डिंग बेट उपलब्त करवाने की बात खबर आ रही है हलंकि साथी साथ नवाम मलिक को एक गद्धा देने की भी खबर आ रही है इसके साथी एक प्लास्टिक की कुरसी भी नवाम मलिक को उपलब्त कराई जाने की खबर आ रही है हलंकि इसे अभी तक कन्फर्म नहीं किया गया लेकिन ये सारा सामान मिल गया है ऐसी बातें ऐसी खबरें आ रही है मुंबई से और नवाब मलिक ने इसके बाद हो सकता है कुछ राहत की सांस भी लियो लेकिन मुश्किलें उनकी अभी भी कम नहीं हुई है क्योंकि कोट ने साफ कहा है कि उनको दी गई सारी की सारी सुविधाएं अब जो भी हो नवाब मलिक अपनी सुविधाओं को लेकर नाराज हो गई बिगड़ गए भड़क गई जिसके बाद फाइनली मंगलवार को नवाब मलिक को कोट की तरब से आदेशित किया गया सामान मिलने की खबर आ रही है तो आपका नवाब मलिक के गुस्से पर मलिक की जेल की जिन्दगी पर क्या कहना है कमेंट करके आप भी जरूर बताएं वीडियो को शेयर भी करें कोट ने चीफ मेडिकल अफिसर से मलिक की हेल्थ पर डिटेल रिपोर्ट मांग लिए और साती साथ जेल के खाने पर भी रिपोर्ट मांग लिए ताकि देखा जाए कि सच क्या है नवा मलिक और उनके वकील जो कह रहे है उसमें कितनी सच्चाई है और उसमें अगर पूरा आदेश देना हुआ तो किस आदार पर दिया जाए इसलिए कोट ने अपने साफ आदेश में कहा कि मलिक को जो चार तरे की रहत है या कहें कि चार सुविधाय दी गई है वो सिर्फ अंतरिम हैं अगले आदेश तक के लिए हैं और अगर मेडिकल अफिसर की रिपोर्ट में कुछ और होता है मलिक के वकीलों की बातों से वो रिपोर्ट मेल नहीं खाती है तो अगले आदेश नवाम मलिक के खिलाब भी हो सकता है यह सारी सुविधाय वापस भी हो सकती है और दूसरी कंडिशन शर्तों को लेकर है अगर मलिक ने जेल के नियमों को तोड़ा शर्तों को तोड़ा जो कोट ने का है उन बातों को नहीं माना तो वहाँ पर भी उनकी राहत कैंसल हो जाएगी यानि कि कुल मिलाकर नवाम मलिक पर आफ़तों की बारिश थम नहीं रही है बहुत बड़ी बात नहीं होगी कि अगर अगले आदेश में सारी सुईधाय मलिक से चीन ली जाए अगर कुछ भी कोट को ऐसा लगता है और अगर नवाम मलिक जेल के अंदर शर्तों को तोड़ते हैं अब यहां पर कुछ मिलाकर यह कहा जा सकता है कि नवाम मलिक को 14 दिन की जेल मिली यह बड़ी आफ़त उनके लिए है लगातार वो जेल में रह रहे हैं अब पहले 12 से 13 दिन वो एडी की हिरासत में रहे उसके बाद 14 दिन जेल के अंदर उनको हो चुके हैं उन्हें बाहर छोड़ने या फिर रीहा करने का आदेश नहीं आया है